हे हेलो फ्रेंड्स, तो आ गया मैं एक और न्यू वीडियो के साथ। यह रैंक पुशिंग के एपिसोड नंबर 15 होने वाला है और अभी तक मेरा हीरोइक में 4 स्टार लग चुका है, लेकिन जो अभी आपको मैं गेम प्ले दिखाऊंगा वो मेरा 3 स्टार का गेम प्ले रहेगा, लेकिन अभी मेरा 4 स्टार लग चुका है और इससे आगे अभी मैं और भी पुश करने वाला हूँ। तो फिर चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये रहा आज का पहला मैच। इसमें मेरे किल हो गए थे एक और मेरे को छोड़कर अभी 3 बंदे और बच रहे थे जिनकी लोकेशन मेरे को बिल्कुल भी पता भी नहीं था। तो मैंने एक स्कैनर लगा दिया था और ताकि मेरे को किसी का लोकेशन पता लग सके करके। तभी मेरे को एक बंदा जो है ऊपर की ओर बिल्कुल ऊपर में दिख जाता है जो जोन में भी नहीं था। तो मैं इधर लकड़ी के पास जाने वाला था, उधर परमानेंट कवर लेना चाहता था। और इस मैच में मैं चला रहा था M4A1Z। इससे एक दो मैच पहले में मेरे को एक बंदा जो है वो M4A1Z से मारता है। मैं मतलब वो जब मेरे फायर करता है तो बॉडी वॉडी से ही मेरे को निपटाता है, लेकिन एकदम ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा रेट ऑफ फायर है यार इसका, मतलब M4A1Z का। मेरे को पता भी नहीं था मतलब ये काम क्या करता है, इसको कहाँ से मिलता है और क्या करते हैं, ये सब मेरे को पता भी नहीं था, बिल्कुल भी नहीं पता था। तो जब उसको मैं इंस्पेक्ट किया तो मैं चौंक गया यार, मतलब इतना ज़्यादा रेट ऑफ फायर देता है ये M4A1। उसके पास, मेरे पास तो ये डबल रेट ऑफ फायर वाला गन का स्किन भी है M4A1 का, और उसके पास वो डबल रेट ऑफ फायर वाला गन का स्किन भी नहीं था, फिर भी बहुत ज़्यादा मतलब रेट ऑफ फायर था यार। मैं चौंक गया देखा तो। फिर मैंने यूट्यूब पे सर्च किया जाके कि M4A1Z कहाँ से मिलता है करके, मेरे को पता भी नहीं था। चिप मिलता है करके दिख रहा था मेरे को मशीन में, वेंडिंग मशीन में दिखता था, लेकिन ये M4A1 में ऐसा ऐसा काम करता है ये सब मेरे को नहीं पता था अभी तक। तो फिर मैंने यूट्यूब में जाकर सर्च किया तो मेरे को दिख गया। तो फिर मैंने चलाना स्टार्ट कर दिया M4A1, और मैं चलाया तो बिल्कुल चौंक गया, मतलब बहुत ज़्यादा रेट ऑफ फायर, मतलब आप कंट्रोल भी नहीं कर पाओगे। मैं पहले पहले चलाया तो कंट्रोल भी नहीं कर पा रहा था उसको M4A1Z को। तो फिर धीरे से आदत पड़ गया, तब मैं मिलता है तो चला लेता हूँ। और एक बंदा ये लास्ट वाला और बच रहा था, ये मतलब काफ़ी अच्छा बंदा था, मतलब वन टेप के लिए मेरे को ट्राई कर रहा था, लेकिन मैं था तो जो था वो इसको दिमाग लगा के उड़ाने वाला था। इसको मैं बिल्कुल भी पीक देना नहीं चाहता था, क्योंकि ये एकदम मतलब हेड ही मारूंगा करके, वन टेप मारूंगा करके इधर उधर, मतलब एकदम मेरे को एम ले रहा था, लेकिन मैं जो है उसको एम देने वाला था ही नहीं। तो यहाँ पर मेरे को <laughs> थोड़ा सा डैमेज कर दिया था, तो मैंने एक इन्हेलर लगा लिया। यहाँ पर थोड़ा सा डैमेज करता हूँ फिर कवर में आ जाता हूँ, फिर थोड़ा सा डैमेज करके कवर में आ जाता था मैं। तो फिर भी उसने मेरे को थोड़ा सा डैमेज दे दिया था, तो मैंने एक मेडिकिट लगा लिया और नेट जो है वो कुक करके उस पर मारा। लेकिन ये बंदा काफ़ी सही था यार, इसका मूवमेंट मतलब बहुत अच्छा था बंदा था। ये एक जगह पे टिकता ही नहीं था। देखो आप कहीं ना कहीं जा रहा है, मेरा नेट भी नहीं लग रहा था इसको, मतलब जब नेट कर रहा था तो।
तो ये बंदा एम मतलब एकदम ओपन में लेकर एम ऐसा नहीं लेना चाहिए, ठीक है आप अपने आप में कॉन्फिडेंस हो, मतलब हेड ही लगा दोगे करके, लेकिन ऐसे ओपन में नहीं रहना चाहिए। क्योंकि मैं इधर MP40 से उसको थोड़ा बहुत डैमेज दे दिया था, लेकिन वो बंदा हील हो गया था, मेरे को पता लग गया था। और यहाँ पर आया वो बंदा मेरे पास वाल वगैरह लगा रहा था, मतलब ज़्यादा उसको पीक नहीं दे रहा था। मैं यहाँ पर एक मेडिकिट लगाया, मेरे पास क्रोनो चार्ज था, तो मैंने क्रोनो जला के उसको थोड़ा डैमेज कर दिया। फिर से उसको इधर आया तो वो बंदा कहीं और ही चला गया था, मतलब मेरे क्रोनो में चला गया था। इसका मूवमेंट बहुत अच्छा था, लेकिन फिर भी इसको मैंने उड़ा दिया। मूवमेंट दिखाता इसके जैसा मेरा अगर मूवमेंट होता ना तो मैं किसी भी बंदे को आसानी से मार सकता था। मतलब मैं दिमाग ही लगाकर बंदों को उड़ाता हूँ, मेरा मूवमेंट वगैरह उतना ज़्यादा खास नहीं है, दिमाग लगा के मैं बंदों को जो है वो उड़ा देता हूँ। और इसमें मेरे को पूरा प्लस नहीं मिला, लेकिन फिर भी मेरे को 20 प्लस मिल गए, 6 इसमें और प्लस मिलना था, 3 ही किल था इसलिए कम प्लस मिला। अगर बात करें इस मैच की तो इसमें मेरे 2 ही किल हुआ था। और इधर राइट साइड में एक बंदा था जिसको मैं बहुत देर से देख रहा था, फायर कर रहा था, वो कहीं और से मतलब फाइट कर रहा था, तो मैंने उसका वेट कर रहा था। तो यहाँ पर वो बंदा आया तो उसको मैंने डैमेज करना स्टार्ट कर दिया और उसने वाल लगा लिया, लेकिन मेरे पास था M249, तो बहुत जल्दी जो है वाल के तोड़ देता है, तो उसका वाल तोड़ के उसको मैंने उड़ा दिया। अब जोन जो है वो रुक गया था और मेरे को थोड़ा बहुत डैमेज भी कर रहा था, तो मैं फिर जोन में आगे ही गया। और इधर मैं चेक कर रहा था कि इधर कोई बंदा ना हो करके, क्योंकि थर्ड पार्टी करने वाले बहुत बंदे होते हैं जो फायर का साउंड सुनते ही मतलब फायर देखते ही आपस में मतलब आपके पास आ जाएंगे थर्ड पार्टी करने के लिए। तो आपको कभी भी फायर करते साथ वहीं पर ही नहीं रुकना है, आपको अपना स्पॉट जो है वो चेंज करना है, लोकेशन जो है वो चेंज कर लेना है, तभी आप सोलो में प्लस करा सकते हो। अब उधर से थोड़ा बहुत मैंने रोटेशन लगा के होल्ड करके इधर आ गया, थोड़ा स्पॉट मैंने कट कर दिया, वरना वीडियो जो है वो लंबा बन जाता है और एकदम ज़्यादा मैं क्या करता हूँ उस पार्ट को दिखाकर, इसलिए मैंने थोड़ा सा कट कर दिया उस वहाँ कर। तो अभी 2 ही बंदे और बच रहे थे जिनकी लोकेशन मेरे को पता तो नहीं था, लेकिन मेरे पास स्कैनर था, तो मैंने एक स्कैनर जो है वो लगा दिया नीचे की ओर, क्योंकि नीचे में ही जोन बना था और नेक्स्ट जोन जो है वो नीचे में ही बनने वाला था, इतना मेरे को पता था क्योंकि मैं जोन के एकदम एज में था। लेकिन फिर भी मैं अपना पीछा ही जो है वो क्लियर रखना चाहता था, तो इधर ही मैं पहले देख रहा था, इधर को मैं पहले ट्राई क्लियर कर रहा था ताकि इधर से कोई बंदा मेरे को पीछे से आकर ना मारे करके। इसलिए मैं हमेशा बोलता हूँ आप अपना पीछे हमेशा क्लियर रखो। सामने से जब आपको कोई भी बंदा मारेगा तो आप बच जाओगे वाल वगैरह लगाकर, लेकिन जब भी आपको फायर देगा पीछे से कोई भी बंदा फायर देगा मतलब डैमेज करना स्टार्ट करेगा, तो मतलब बहुत मुश्किल होता है यार बचना, मतलब मार देते हैं पीछे से आकर बंदे जो है वो। इसलिए ऑलवेज आप अपना पीछे जो है वो क्लियर रखो, उसके बाद आगे की ओर बढ़ना स्टार्ट करो। अब जोन जो है वो नीचे की ओर बन चुका था, तो मैंने उधर की ओर बढ़ना स्टार्ट कर दिया। इधर ड्रॉप के पास कोई होगा करके मैं चेक कर रहा था, लेकिन इधर कोई भी नहीं था।
और इधर मेरे को ARMO दिखा तो मैंने थोड़ा ARMO निकाल लिया, क्योंकि मैं बंदों को जो है वो ग्लूवाल तोड़ तोड़ के उड़ाने वाला था, क्योंकि मेरे पास था M249। सामने मेरे को एक बंदा दिखा, इसको मैंने डैमेज करने स्टार्ट कर दिया और इसको हेड ही हेड लग गया, क्योंकि वो नीचे में था, नीचे में रहने से हेड लग जाता है। अब एक लास्ट बंदा बच रहा है, इसको भी मैंने हेड ही हेड लगा दिया और इसको भी दोनों को हेड शॉट के साथ उड़ा के मैंने बुइया ले लिया। और इसमें मेरे को 5 किल 6 किल के साथ बुइया मिल चुका था। और इसमें मेरे को पूरा प्लस मिल गया था, 26 प्लस, 5 किल था इसमें। और अगर बात करें इस वाले मैच की तो इसमें मेरे किल अभी तक 2 ही थे और मेरे पास वाल देखो कितना ज़्यादा है। तो इधर मैं जा ही रहा था तभी मेरे को इधर एक बंदा दिख जाता है वाल के पास, तो मैंने इसको VSS से उड़ाना डैमेज करना स्टार्ट कर दिया और फिर इसको उड़ा दिया। ये बंदा सामने वाले से फाइट कर रहा था, इतना मेरे को पता लग गया था सामने कोई बंदा है करके। तो उधर वाल लगा मेरे को दिख गया है, तो मैं एम ले रहा था किसी मतलब कोई निकले तो उसको डैमेज करने स्टार्ट करूँ करके, तभी मेरे को एक बंदा दिख जाता है तो मैंने उसको डैमेज कर दिया था, 2-3 शॉट लगा दिया था VSS को, उसके बाद भी उसको बहुत ज़्यादा डैमेज लग गया था। तो मैंने नेट करूँगा सोच के इधर वाल लगा के रस कर दिया और वो एक नेट जो है कुक करके मारा तो वो बंदा किल हो गया बड़ी आसानी से। मैं वो नेट से बड़े आसानी से आप बंदों की किसी भी बंदे को उड़ा सकते हो, प्रो से प्रो बंदे को, अगर आप सही से दिमाग लगा के खेलोगे और नेट करोगे तो। नेट मतलब बहुत अच्छा ऑप्शन है यार, कुक करके मारोगे तो किसी भी बंदे को आप उड़ा सकते हो। अब उधर से उस बंदे को थोड़ा बहुत मैं लूट किया और नेट वगैरह ले लिया उनसे, तो फिर इधर आ गया मैं और इधर चल रहा था ऊपर में फाइट। उधर तो मैं एक बंदे को जो है डैमेज करता हूँ, ये बंदा कौन था मेरे को पता तो नहीं था, तो इसको मैंने डैमेज कर दिया, लेकिन वो बंदा कवर में चला गया था और मेरे को लग रहा था मेरा किल जो है वो चोरी हो गया है। मतलब मेरे को अभी भी नहीं पता था कि ये अभी जो फायर दे रहा हूँ वो वाला बंदा पहले वाला बंदा है या नहीं। तो तभी जो है उसको थोड़ा सा डैमेज दिया, लेकिन उसने वाल लगा लिया। अब जोन जो है उधर ऊपर की ओर शिफ्ट हो गया था, तो मैं बिना किसी देरी के मतलब जोन की ओर बढ़ना स्टार्ट कर दिया, क्योंकि ये लास्ट जोन होने वाला था। मैं अगर उस बंदे पे फोकस किया रहता तो फिर मैं जोन में जाना भूल जाता और मतलब जोन में जा नहीं जाता तो फिर जोन जो है वो बहुत ज़्यादा डैमेज करता लास्ट में, और मैं आसानी से किल हो जाता किसी भी बंदे का। इसलिए मैं पहले ही जोन में आ गया। और इधर एक बंदा दिखा, इसको मैंने VSS का एक हेड रख दिया था और उसको डैमेज बहुत ज़्यादा हो गया था, तो मैंने वाल लगा के नेट करूँगा सोच के इधर वाल लगा के एक नेट जो है वो कुक करके मारा, तो उसके जा के पास में ही फटता है, लेकिन फिर भी उसको 42 का डैमेज लगता है। और इधर भी मैंने एक नेट दिया लेकिन उसको लगा ही नहीं, और इसको शायद ऊपर से भी पड़ रहा था मेरे ख्याल से, और ये बंदा जो है वो पैक हो गया था, लेकिन ये बंदा नीचे वो पैक को हो गया था, उसको टाल के नीचे आ गया। तो ऊपर वाला इतने में मेरे को बहुत ज़्यादा फायर देता है, मतलब थर्ड पार्टी करने का ट्राई ही कर रहे थे, करते हैं बंदे, मतलब हमेशा वेट करते हैं।
और जैसे ही फाइट देखते हैं तो घुस जाते हैं बीच में। ये बंदा भी वैसे ही था। अब मेरे पास क्रोनो था तो मैंने क्रोनो जला लिया और वो बंदा मेरे को बहुत ज़्यादा डैमेज कर दिया था, मतलब एकदम एक शॉट का ही था। मैं गोली अगर टच भी करता तो मैं किल हो जाता, लेकिन उसको भी मैं डैमेज कर दिया था तो वो बंदा भी हील कर रहा था इतने में। और यहाँ पर वो बंदा आ रहा था, यहाँ पर मैं सोच रहा था, मतलब मूवमेंट वगैरह देख के मैं थोड़ा बहुत घबरा जाता हूँ क्योंकि बंदे जो है बहुत ज़्यादा मूवमेंट दिखाने लगते हैं, लेकिन फिर भी मैं दिमाग लगा के बंदों को जो है वो उड़ा देता हूँ। और इसको भी मैंने MP5 से ही उड़ा दिया था। इसमें मैं MP5 चला रहा था क्योंकि मेरे को M10 या MP40 मिला नहीं। MP5X भी बहुत अच्छा गन है, अगर आपके पास कोई भी गन की स्किन नहीं है तो MP5X चलाओ। और इसमें भी मेरे को पूरा प्लस मिल गया था, 26 प्लस।
Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch, and my buzz is so humongous, you would think that Hagrid's in there. Oh man, I'm all that, yeah, I'm all.